Welcome to our channel pharma lecture. So guys, कैसे हो आप सब? इस video में हम डिस्कस करेंगे Organic chemistry 2 के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। जितने भी क्वेश्चन हैं यहाँ पे वो previous year से ही आ, लिए गए हैं और वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because वो बहुत ज़्यादा रिपीट हुए हैं और हम यूनिट वाइज देखने वाले हैं। तो जितने भी क्वेश्चन मैं आपको गाइस बताऊँ वो सब आपको करना है, कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं करना है। तो video को करते हैं स्टार्ट और यूनिट वन से देखते हैं। जो हमारा यूनिट वन है Organic chemistry 2 का, वो है बेंजीन एंड इट्स डेरिवेशन। जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें पूछा गया है जो स्ट्रक्चर है हमारा बेंजीन का, उसका एनालिटिकल सिंथेसिस और अदर एविडेंसेस। सो ये बताना है फर्स्ट क्वेश्चन में। और सेकंड क्वेश्चन जो पूछा गया है एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बतानी है बेंजीन की और हैलोजिनेशन बताना है और उसका मैकेनिज्म बताना है। और जो इसी में आ, इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है राइट रिएक्शन ऑफ बेंजीन, उसको भी बहुत ही अच्छे से करना है आपको गाइस, इसके बारे में बताऊंगा आपको गाइस। और थर्ड क्वेश्चन जो है वो write reaction and mechanism of Friedel Craft alkylation और एसाइलेशन। तो गाइस जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसके लिए मैंने स्पेसिफिक video बना रखी है, आप ऊपर आई बटन में दिख रहा है उस पर जस्ट आपको टैप करना है और जाकर आप इजीली वॉच कर सकते हो। जो सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है उसमें आपको क्या हैलोजनेशन बताना है, मैकेनिज्म बताना है और, और ई ए एस यानी एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के बारे में थोड़ा बहुत बताना है। और यहाँ पे जो राइट रिएक्शन ऑफ बेंजीन है इसके अंदर हैलोजनेशन, नाइट्रेशन, सल्फोनेशन ये सब आपको गाइस बताना है। और इन सभी जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन दिख रहे हैं ना, मैंने मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन की ऊपर आई बटन में आपको दिख रहा है उस पर जस्ट टाइप करना है और सभी video को आप इजीली वॉच कर सकते हो। नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं और देखते हैं यूनिट, यूनिट वन में और कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं। तो एक दो क्वेश्चन और है उनको भी देख लेते हैं। एक ये क्वेश्चन बन सकता है write effect of substituent on orientation of mono substituted benzene towards electrophilic substitution reaction. तो गाइस ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हम इसको बोल सकते हैं because ये ज़्यादा मार्क्स में पूछा जाता है। और जो क्वेश्चन सिक्स एक और क्वेश्चन है, give the structure and uses of DDT, BSC, saccharin and chloramine. तो मैंने ये चारों इसलिए पुटअप करवाए क्योंकि कोई से भी दो यहाँ से पूछे जाते हैं, ये चारों नहीं पूछेंगे एक साथ, कोई सा भी दो पूछा जाएगा, जैसे डीडीटी, बीएससी या फिर सैकरिन बीएससी या फिर कैसे भी कॉम्बिनेशन करके पूछे, तो ये करना है। और हकल्स रूल आपको बहुत अच्छे से करना है, ये टू मार्क्स में भी आया है और सेवन मार्क्स में भी आया है। तो गाइस जो यूनिट वन में है इतना ही। और यहाँ पे नंबरिंग में दिक्कत मत हो जाना कि क्वेश्चन फिफ्थ लिखा है, क्वेश्चन फोर्थ नहीं लिखा है, वो थोड़ा सा एरर हो गया था। सो नेक्स्ट, सो गाइस अब हम यूनिट टू देख रहे हैं और यूनिट टू है हमारा phenol, aromatic acid and aromatic amine. So first question phenol की तरफ से है और ये जो क्वेश्चन पूछा गया है वो प्रॉपर्टीज और प्रिपरेशन पूछा गया है फिनॉल का। और ये जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट because last year ही आया था और टेन मार्क्स में आया हुआ था, तो इसको आपको अच्छे से करना है। और नंबरिंग में गाइस दिक्कत यहाँ पे मैंने एरर हो रहा है तो दिक्कत आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। सो सेकंड क्वेश्चन जो पुटअप कर रखा है वो है प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज एरोमेटिक एसिड का।
सो, यहाँ पे जो एरोमेटिक एसिड समटाइम लिखा आता है और समटाइम बेंजोइक एसिड लिखा हुआ आता है तो बेंजोइक एसिड का ही आपको प्रिपरेशन बताना है ताकि आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होना गाइस इस क्वेश्चन में। जो थर्ड क्वेश्चन है वो है define aromatic amine and give resonance structure of aniline. तो जो अमीन है उसमें इस प्रॉपर्टीज ऑफ प्रिपरेशन जनरली नहीं आता है, उसमें ये क्वेश्चन ज़्यादा टाइम बना हुआ है basicity of amine and effect of substituent, और ये सेवन मार्क्स में आया हुआ है। जो क्वेश्चन फोर पुटअप करा है वो है फिनॉल की तरफ से और एसिडिक इन नेचर, यानी जो फिनॉल का है एसिडिटी बतानी है इसमें और इफेक्ट ऑफ सब्सटीट्यूएंट बताना है एसिडिटी ऑफ फिनॉल का। सो, जितना भी क्वेश्चन है इन सबको भी मैंने डिस्कस कर रखा है। सो, मूव करते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ। सो गाइस इस यूनिट में ये चारों क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे से करना है, इन्हीं चारों क्वेश्चन को बार बार पूछा गया है। तो मूव करते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ, जो कि हमारा यूनिट थर्ड, और यूनिट थर्ड जो है वो है फैट एंड ऑयल्स। तो इसके अंदर जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है वो देखते हैं। और गाइस यहाँ पे ज़्यादा क्वेश्चन मैंने लिखवाया नहीं है, अगर आपको एक्स्ट्रा करना है तो आप कर सकते हो। और इसके अंदर जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है give reaction of fat and oils, और जो सेकंड क्वेश्चन है वो है explain the principle involve in determination of acid value, saponification value, ester value और आयोडीन वैल्यू। तो गाइस ये लास्ट ईयर आप क्वेश्चन पेपर देखो या उससे भी लास्ट ईयर देखोगे, सो, यहाँ पे जो एसिड वैल्यू है ये बहुत बार पूछे जा रहा है, और सेपोनिफिकेशन वैल्यू और आयोडीन वैल्यू, ये तीनों के बारे में तो बहुत बार पूछा गया है, और समटाइम्स ईस्टर वैल्यू के बारे में पूछा गया है, इस वजह से मैंने इसको पुटअप कर रखा है। बाकी जो है वो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग नहीं रहा बिकॉज वो पूछे नहीं गया है। ईस्टर वैल्यू एक दो बार आया है बट एसिड वैल्यू बहुत बार आया है, और सेपोनिफिकेशन और आयोडीन भी बहुत बार आया है, इसलिए मैंने इसको पुटअप कर रखा है। क्वेश्चन थर्ड जो है write a short note on, short note on आ जाता है सेपोनिफिकेशन के ऊपर या हाइड्रोजनेशन के ऊपर या रेंसिडिटी ऑफ ऑयल्स के ऊपर, तो ये आपको बहुत ही अच्छे से करना है। अब देख लेते हैं जो यूनिट फोर्थ है उसको। यूनिट फोर है हमारा पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन्स। तो इसके अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देखते हैं। तो ज़्यादा क्वेश्चन मैंने गाइस आपको पुटअप यहाँ पे नहीं कर रखा है, यहाँ पे मैंने सिर्फ उन्हीं को पुटअप कर रखा है जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम आए हुए हैं। अगर आपको एक्स्ट्रा करना है तो आप कर सकते हो, बट इन सब क्वेश्चन में से एक भी क्वेश्चन को आपको स्किप बिल्कुल नहीं करना है। फर्स्ट क्वेश्चन जो बनता है वो है give structure, preparation and properties of naphthalene. तो इसको बहुत ही अच्छे से आपको करना है। ये सेवन मार्क्स में आया हुआ है और लगभग लास्ट ईयर में भी आया हुआ है, और उससे last year I think anthracene आया हुआ था। सो, कुछ सेकंड क्वेश्चन में यही पूछा गया give structure, synthesis, reaction and uses of anthracene. So जो ये एंथ्रासीन है ये सेवन मार्क्स में भी आ चुका है और टेन मार्क्स में भी आ चुका है। तो गाइस बहुत अच्छे से करना है। आप लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर उठाओगे तो उसमें मोस्ट ऑफ द टाइम पूछा गया है नेप्थलीन के बारे में, किसी क्वेश्चन में पूछा गया है तो किसी क्वेश्चन पेपर में एंथ्रासीन के बारे में पूछा गया है, और किसी क्वेश्चन पेपर में ये क्या करते हैं कि एंथ्रासीन और डाइफिनाइल मीथेन दे देते हैं या फिर नेप्थलीन और डाइफिनाइल मीथेन दे देते हैं। और ट्राइफिनाइल मीथेन एक दो बार आया हुआ है तो मैंने वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस उसको नहीं रखा है। अगर आपको करना है तो आप उसको अच्छे से कर सकते हो। सो, मेरे अकॉर्डिंग तो ये तीन क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, और इन्हीं तीनों क्वेश्चन में से एक या दो क्वेश्चन इस ईयर भी बनेंगे। सो मूव करते हैं जो है हमारा यूनिट फिफ्थ। तो यूनिट फिफ्थ से हम देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो यूनिट फिफ्थ है वो है हमारा साइक्लो एल्केन्स। तो साइक्लो एल्केन्स के ऊपर बहुत मतलब इसमें जो क्वेश्चन बनेंगे वो लॉन्ग में ही बनेगा और वो भी टेन मार्क्स में ही पूछा जाता है most of the time. Seven marks में कभी कभार पूछा गया है, लेकिन टेन मार्क्स में मोस्ट ऑफ द टाइम पूछा गया है। फर्स्ट क्वेश्चन है एक्सप्लेन बियर्स स्ट्रेन थ्योरी, जो कि ये लॉन्ग क्वेश्चन है तो ये टेन मार्क्स में पूछा गया है। और जो क्वेश्चन सेकंड है वो है explain Sachs Mohr theory of stability of cycloalkanes. ये भी गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको भी बहुत अच्छे से करना है। जो थर्ड क्वेश्चन है write chemical reaction of cycloalkanes, यानी जितने भी रिएक्शन इसके अंदर है साइक्लोएल्केन्स के बारे में वीडियो आपको गाइस ऑलरेडी प्रोवाइडेड करी गई है Organic chemistry टू की, तो आप जा कर के वहाँ पे देख सकते हो। ये सारे क्वेश्चन जितने भी यहाँ पे हैं उन सब क्वेश्चन को आपको ईजिली वहाँ पे मिल जाएंगे यूनिट वाइज। अगर आपने नोट्स बना रखे हो तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से आते हैं। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है give reaction and give reaction of cyclopropane and cyclobutane. तो ये गाइस देखोगे तो ये लास्ट ईयर भी पूछा गया है और आई थिंक उसके आ, ये मतलब कि ये अल्टरनेट करके ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो कभी समटाइम्स ये बियर्स स्ट्रेन थ्योरी दे देते हैं, समटाइम्स ये सेट मोहर थ्योरी दे देते हैं और समटाइम्स ये साइक्लोप्रोपेन और साइक्लोबुटेन दे देते हैं और कभी कभार ही आता है रिएक्शन ऑफ साइक्लोएल्केन। तो गाइस वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching our video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट क्वेश्चन बैंक और नेक्स्ट सब्जेक्ट के बारे में।